दोस्तों आज मैं फिर आप सबके बीच एक बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार घुमावदार puzzle लेकर आया हूँ। बहुत ही अच्छा puzzle है ये। 90% लोग इस puzzle को सॉल्व करने में फेल है। मैं देखता हूं कि आप इस puzzle को सॉल्व कर पाते हैं या फिर नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों पहले puzzle को समझिए कि आखिरकार इसमें कहा क्या गया है और पूछा क्या गया है। ठीक है, देखिए यहां पर तीन बॉक्स दिया गया है, बॉक्स वन, बॉक्स टू, बॉक्स थ्री, और साथ में तीन स्टेटमेंट दिया गया है और एक बिल्ली है। ये बिल्ली किसी एक बॉक्स में मौजूद है। किस बॉक्स में है ये ना तो हमें पता है और ना आपको पता है। अब दोस्तों आपको ये तीनों स्टेटमेंट के आधार पर पता करना है कि ये बिल्ली आखिरकार किस बॉक्स में मौजूद है, बॉक्स वन में है कि बॉक्स टू में है कि बॉक्स थ्री में है। अब ध्यान रखने की बात यह है दोस्तों कि ये जो तीनों स्टेटमेंट है ना, ये तीनों स्टेटमेंट में से केवल एक ही स्टेटमेंट ट्रू है, सच है, बाकी बात दो झूठ है। ये भी ध्यान में रख करके चलना है, अदरवाइज फिर नहीं बना पाएंगे। ठीक है, और ये बिल्ली जो है किसी बॉक्स में मौजूद है, ऐसा नहीं कि मौजूद नहीं है, है मौजूद, बस आपको पता करना है। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा कि भाई इस puzzle में क्या पूछा गया। सिंपल सी बात है कि भाई इस स्टेटमेंट के आधार पर आपको यह पता करना है कि बिल्ली किस बॉक्स में मौजूद है। ध्यान रखने की बात यह है कि यहां पर केवल एक ही स्टेटमेंट सही है और बिल्ली किसी एक बॉक्स में है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको वीडियो को पॉज करके सोचना है कि आखिरकार ये बिल्ली किस बॉक्स में मौजूद हो सकती है। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आप सोचे होंगे, परखे होंगे और अपना आंसर कुछ सोच के रखे होंगे, या तो बॉक्स वन, या तो बॉक्स टू, या तो बॉक्स थ्री। तो चलिए देखते हैं कि क्या है बारीकी के साथ, है कि नहीं। अब दोस्तों यहां पर सबसे पहले हम लोग ये मान लेंगे कि भाई बिल्ली जो है ना, मान करके चलेंगे कि बिल्ली जो है बॉक्स वन में मौजूद है, मान लिए। ठीक है, अब अगर बॉक्स वन में मौजूद है तो स्टेटमेंट को देखते हैं कि स्टेटमेंट क्या कह रहा है भाई। पहला स्टेटमेंट ये कहता है कि बिल्ली इस बॉक्स में है, मतलब जो मैंने माना है कि भाई बिल्ली इस बॉक्स में है और यहां पर कहा गया कि बिल्ली इसी बॉक्स में है, तो अच्छी बात है, मतलब ये वाला यहां पर हो जाएगा ट्रू, सत्य हो जाएगा। ठीक है, अब चलते हैं यहां पर दूसरा स्टेटमेंट में क्या कहा गया है कि बिल्ली इस बॉक्स में नहीं है। मैंने माना कि बिल्ली बॉक्स वन में है और यहां पर यह कहा गया है कि बिल्ली इस बॉक्स में नहीं है, इसका मतलब भाई सही है, अच्छी बात है, क्योंकि माना इसमें है और यहां पर पता चल रहा है कि इसमें है ये नहीं है, तो अच्छी बात है ना, मैं मान रहा हूं थोड़ा सही हो रहा है। ठीक है, मतलब यहां पर भी ये हो गया ट्रू।
क्योंकि माना है कि इस बॉक्स में बिल्ली है। समझिएगा, कई लोग जो है ना इस चीज को समझ नहीं पाते हैं, हालांकि समझ में आ जाएगा, चिंता नहीं करना है। अब आते हैं बॉक्स थ्री के स्टेटमेंट में क्या बोला गया, बिल्ली बॉक्स वन में नहीं है। अब यहां पर आए, डायरेक्टली बोल दिया गया कि भाई बिल्ली जो है ना बॉक्स वन में है ये नहीं है, फिर कहाँ है भाई, मतलब ये वाला यहाँ पर क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। जिस तरह से हम लोग माने हैं दोस्तों, जिस तरह से हम लोग माने हैं उस आधार पर ये वाला जो स्टेटमेंट है फॉल्स हो जाएगा। अब यहां पर देख सकते हैं, आपको एक बात हम बताए थे कि ये तीनों स्टेटमेंट में से एक ही स्टेटमेंट सही है, लेकिन जैसे ही हम मान रहे हैं कि बिल्ली बॉक्स वन में है तो दो दो स्टेटमेंट जो है सही हो जा रहे हैं, ट्रू हो जा रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि बिल्ली बॉक्स वन में नहीं है, जो मैंने माना वो गलत है। सिंपल सी फंडा, मतलब हमें यह पता चल गया कि बिल्ली तो भाई बॉक्स वन में मौजूद नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि यहां पर दो दो स्टेटमेंट इस आधार पर सही हो जा रहा है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब हम, अब बिल्ली जो है या तो इस बॉक्स में है या तो इस बॉक्स में है। चलिए हम बॉक्स थ्री में चले जाते हैं डायरेक्टली। मान लेते हैं कि बिल्ली इस बॉक्स में है। अब उसके आधार पर हम देखते हैं कि स्टेटमेंट सब क्या कह रहा है। बोला गया है यहां पर कि बिल्ली बॉक्स वन में नहीं है, तो भाई बहुत अच्छी बात है, क्योंकि मैं माना हूं कि बिल्ली बॉक्स थ्री में है और यहां पर कहा भी जा रहा है कि बिल्ली बॉक्स वन में नहीं है, तो अच्छी बात है, ये सही है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो जाएगा यहां पर ट्रू। अब आइए इस स्टेटमेंट में बोला क्या गया है, बिल्ली इस बॉक्स में नहीं है। ये भी अच्छी बात है भाई, क्योंकि मैंने माना है कि जब बॉक्स थ्री में बिल्ली है और यहां पर कहा गया कि इस बॉक्स में है ये नहीं है, तो अच्छी बात है, मतलब ये ट्रू हो जाएगा, ठीक है। अब यहां पर बोला गया कि बिल्ली इस बॉक्स में है, मतलब ये वाला दोस्तों फॉल्स हो जाएगा। क्यों होगा? क्योंकि भाई मैंने माना है कि बिल्ली बॉक्स थ्री में है मौजूद और यहां पर कह रहा है स्टेटमेंट कि बिल्ली इस बॉक्स में है, तो कैसे ये सत्य हो सकता है, फॉल्स है। अब यहां पर भी आप देख सकते हैं दोस्तों, यहां पर दो दो स्टेटमेंट जो है फिर से ट्रू हो जा रहे हैं, सत्य हो जा रहे हैं। इसका मतलब जो मैंने माना कि बिल्ली बॉक्स थ्री में है, ये भी गलत है, बिल्ली बॉक्स थ्री में नहीं है। सिंपल सी फंडा है, ठीक है। अब ये बिल्ली आखिरकार है कहां? स्वाभाविक है कि इस बॉक्स टू में होगा, लेकिन कभी-कभी क्वेश्चन में जो है इस तरह से भी हो सकता है कि भाई ये जो यहाँ पर कंडीशन दिया गया है वो एनफ नहीं है या इनमें से कोई नहीं। जैसे कि यहाँ पर तीन ऑप्शन रहता है, ठीक है, box one, box two, box three, साथ में इनमें से कोई नहीं, या फिर जो है क्वेश्चन जो है मतलब पूरा डेटा नहीं है, ऐसा करके लिखा रहता, तो फिर आप फंस जाते। इसीलिए इसको भी हम लोग चेक थोड़ा सा कर लेते हैं कि यहाँ पर क्या माजरा हो रहा है। तो यहाँ पर भी दोस्तों ये पता चल गया कि जो कैट है बॉक्स थ्री में भी नहीं है, क्लियर। अब हम मान लेते हैं कि बॉक्स टू में ये कैट जो है, बिल्ली जो है मौजूद है।
क्लियर? देखिए अब यहां पर मानने से क्या होता है, यहां पर बोला गया है इस स्टेटमेंट में कि बिल्ली इस बॉक्स में नहीं है। अब भाई हम माने हैं कि बिल्ली जो है इसी बॉक्स में है और ये वाला स्टेटमेंट कह रहा है कि बिल्ली इस बॉक्स में नहीं है, इसका मतलब ये वाला फॉल्स है, क्योंकि मैं माना हूं ना कि इसी बॉक्स में है तो ये वाला फॉल्स हो गया। फिर बाद में यहां पर बोला गया है कि बिल्ली बॉक्स वन में नहीं है। अब यहां पर जब हम माने कि बॉक्स टू में बिल्ली है और यहां पर ये वाला स्टेटमेंट कह रहा है कि बॉक्स वन में है नहीं, तो अच्छी बात है, मतलब कि ये वाला क्या हो जाएगा दोस्तों, ट्रू हो जाएगा। अभी माने कि भाई बॉक्स टू में बिल्ली है और यहां पर देखिए ये वाला स्टेटमेंट क्या कह रहा है कि बिल्ली इस बॉक्स में है, मतलब ये वाला फॉल्स है, सिंपल सी फंडा है। भाई हम माने हैं कि बिल्ली इस बॉक्स में है, कैट इस बॉक्स में है, तो फिर यहां कैसे आ जाएगा, इस बॉक्स में कैसे आ जाएगा? तो यहां पर दोस्तों जो मैंने माना कि बिल्ली कैट बॉक्स टू में है, यहां पर मतलब कि दो जो स्टेटमेंट है वो फॉल्स आ रहे हैं और एक ही स्टेटमेंट ट्रू हो रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि जो मैंने माना वो सही है। ठीक है, क्या है, सही है। मतलब कि बिल्ली जो है, कैट जो है, ये बॉक्स टू में छुपी हुई है। कहां पर? बॉक्स टू में। ओके, मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा, कोई भी बड़ी बात नहीं है। अगर समझ में नहीं आया होगा तो वीडियो को दोबारा देख लीजिए, हर चीज समझ में आ जाएगा, कोई बड़ी बात है ही नहीं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, अब मिलेंगे अगला वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।